North Atlantic Treaty Organization यानी NATO को जल्द एक नया मेंबर स्वीडन के शकल में मिल सकता है और अब तक तुर्किये की वजह से ये मुम्किन नहीं हो सका था लेकिन इस मामले में भी स्वीडन को अब कामयावी मिलने लगी है तुर्किये की पार्लियामेंट की एक कमेटी ने नाटो में शामिल होने के लिए स्वेडन के प्रपोजल को मंजूरी दे दी है ये प्रपोजल प्रेजिडेंट रजब तयाब अर्दोगन की सरकार की तरख से रखा गया था रिपोर्ट के मुताबिक स्वेडन के लिए ये बड़ी काम्यावी तो है लेकिन उसका मकसद पूरा नहीं हुआ है अब उसे तुर्किये की जनरल असेंबली से भी हिमायत की उमीद है इसके लिए प्रोटोकॉल है और ये प्रोसेस कब शुरू होगा इसका एलान नहीं किया गया है तुर्किये की सरकार करीब एक साल से स्वेडन की नाटो मेंबर्शिप की रह में अरंगा डाल रही थी स्वेडन को नाटो में शामिल किये जाने की मुहिम ने करीब 6 महीने पहले जोर पकड़ा था और इसमें अमेरिका का किरदार एहम था नाटो के सेक्रेटरी जनरल जेन स्टालनबर्ग ने खुद इसका एलाग किया था उन्होंने कहा था तुर्किये के सद्र अर्दोगन स्विजन के नाटो से जुढने का प्रपोजल अपनी नेशनल असेंबली में पेश करने के लिए तैयार हो गए हैं हमें उमीद है कि जल्दी इसे मनजूर कर लिया जाएगा वाज़ हो कि लिथुआनिया के विलियंस शेहर में जुलाई में हुई नाटो समिट के दोरान स्टॉलनबर्ग ने स्विजन और तुर्किये के लीजर्स के साथ ड़ैठक की थी और इसके बाद एक जॉइंट स्टेट्मेंट में स्विजन के पीम क्रिस्टर्सन ने कहा था कि ये स्विजन के निया अच्छा दिन है NATO membership के बदले Sweden तुर्किये के European Union में शामिल होने की कोशिशों की हमायत करेगा दरसल Erdogan ने Sweden की membership को लेकर कहा था कि तुर्किये की संसत से Sweden की NATO bid approved होने से पहले European Union को उन्हें अपना हिस्सा बनाना चाहिए कुछ experts का मानना है कि तुर्किये Sweden की रुखनियत के जरिये अमेरिका पर fighter jets देने के लिए भी pressure बना रहा था दरसल October 2021 में तुर्किये ने 20 अरब डॉलर के F-16 fighter jets समेथ मौझूदा warplanes के लिए 80 modernization kit खरीदने की request की थी हाला कि अब ये deal भी हो चुकी है तो आखिर कार Sweden को NATO में शामिल करने का जो रास्ता है अब साथ होता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि तुर्किये की तरफ से ये जो मन्जूरी है ये यहाँ पर मिल चुकी है तो तुचेली इस पर हम चर्चा करते हैं और इस वक्त हमारे साथ जुट चुके हैं foreign expert निपोना लंबयान निपोन जी बहुत खेर मगदम है आपका और सबसे पहले आप से ही जाना चाहेंगे कि आखरकार स्वेजन के जो रास्ता था वो साफ हो चुका है लगातार हम देख रहे थे पिछले करीब 6 महीने से कि अरंगा लग रहा था तुर्किये की तरफ से लेकिन अब तुर्किये ने मन्जूरी दे दी है इस बात को किस तरह से इसे आप देख रहे हैं देखे चर्किये की मन्जूरी देने की दो तिन वज़ अभी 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 जर्टा है जर्टा है उनका मैजूर्टी है उनको वहां पर पास काने को जिकत नहीं होगी लेहाजा स्वेडन जो है वो नाटो का मेंबर बन जाएगा अच्छली आपने भी रिपोर्ट में बताया कि अफ-16 की बात थी अमेरिका से बाते लेने के लिए तर्किया ड़ाडा रा था लेकिन इसके दो मुख्या जो मैं मानता हूँ एक तो क्या था कि जो कुर्द हैं आप देखेंगे टर्किय के बॉर्डर पर सीरिया के बॉर्डर पर एक कुर्द कम्यूटी है जो अपने कुर्दिस्तान की मान करते हैं और वो रह रहकर कुस इराक के बॉर्डर पर सीरिया के बॉर्डर पर तर्किय के बॉर्डर पर अपन पूरा बोर्डर वाई लाके में पूरा प्रभाव बन रहा था, उनके उपर हमले किया गये थे टर्की की एरस्टाइग, बन्दब एरफोर्स के दुआरा, तब स्विटल हो या फ्रिड्लेंड हो इन सब कंट्रीज ने टर्की की इस कारवाई की बहुत आलोचना की थी, बहु थी, अब यहां आज की दिनों में बात करें, तो हाल की दिनों जा सुजन की बात वो, फिर्लेंड की बात वो, उनके सुर्ज ने लड़ाकों के ओपर गहाए, थोड़ से वीक हुए, कमजूर हुए हैं, दोस्ता क्या था कि टर्की का पिछली दिनों में देखें, कि पाकिस् कि पूरा एंपारी के तरफ में आपको रिवाइब करेंगे, लेकिन दिकत है कि टर्की के पास में रिसोर्स की कमी है, टर्की के पास कुछ ऐसा नहीं है, कि वो अपने आपको परभूत मला सके, सिवाए नाटो के मेंबर बनने के अलाबा, अब नाटो का विस्तार होता है, आप देखें, फ्रीड लेंड व स्वीडन के अगम बात करते हैं, इनकी पॉलसी कुछ ऐसी थी, जैसी पॉलसी रही है, आपकी भारत की इसकों लोग नैम बोलते हैं, नम आलाइन में मुमेडिया निर्पेश तक ही नीती, हम देखें तो इधर सीटो, जो रश्या का लाइन इधर नाटो के कंट्रीज हैं, और इधर आपके सीटो के कंट्रीज हैं, तो ये हमेशे अपनाप को रखते थे, कि हम दोन अपनाप को क्या रखेंगे, एक न्यूटल रखेंगे, एक गुटनेट्वेक जैसा रखेंगे, लेकिन जब हम देखते हैं, रश्या ने क्रीमिया पर 2014 में कंट्रोल किया उससे पहले जर्जिया और आपका जो कॉंफ्रिक्ट वादा जर्जिया के साथ में लेखे बाद जो दो जाराट में रश्या के साथ उसके बाद से स्वीडन और फिर्डलेंड को भी अपनी स्वतंता के उपर संकट लगने लगा कि कई ऐसा ना हो कि रश्या हमारी ओर भी क्या करें इन्वर्स नकरें और कि जब नाइंटी में रश्या का टुक्रे हुए चैनि कि उयसा के जब टुक्रे हुए थे